हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे बीना शुगर से एक दम हेलदी वाला अड़द्यऑपाग जो अड़द्यऑपाग थंडियों में भी खाया जाता है और मैला ओड दिल्यवरी में भी आराम से अड़द्यऑपाग खा सकते हैं तो अड़द्य पाक बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है ड्राइवाला जो कोकोनट आता है न वो तो उसको हम ग्रेट करेंगे तो ये कोकोनट को बीच में हम कट लगा के दो बड़ी साइस का कोकोनट को हम ग्रेट करके रेडि कर लेंगे उसके बाद हम बदाम को सबसे क्रेश कर लेते हैं अधकस्री जैसे हम बदाम को क्रेश करेंगे तो ये अड़द्य पाक में बरपूर बदाम, कोकोनट बहुत सारी सीजे डाली जाती है और बहुत टेश्टी वाला अड़द्यपक बनता है तो यहाँ पे मैंने जितनी बादम डाले थी नहीं उसको मैंने इस तरह से अधकसरी जैसी मैंने क्रेश कर लिया है उसके बाद मैंने दो बड़ी साइस का जो ड्राइ कोकोनट था ना उसको मैंने ग्रेट कर लिया है तो भरपूर हम कोकोनट डाल के अड़द्यपक बनाएंगे उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है गुंत तो उसको भी हम फ्राइ करेंगे वो भी हम टेर सारा डालेंगे उसके बाद ये अड़द्य पाक है ना हम बीना शुगर का बनाएंगे मतलब गुड से अड़द्य पाक बनाएंगे बहुत अच्छा बनता है और खाने में तो हेल्दी होता है बट गुड से भी अड़द्य पाक perfect बनता है तो अड़द्यापक बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है ready-made अड़द का आटा हाता है वो मैंने लिया है वो एक बाउल भरके मैं यूज़ करूँगी उसके बाद दो बड़ा बाउल भरके मैंने लिया है ड्राय वाला कोकोनट वो मैंने ग्रेट कर लिया है उसके बाद दो बड़ा पाऊल भर के मैं ने लिया है good, जो मैं ने आपको बताया थाना, उसको मैं एकड़े छोटे चोटे पीसिस में cut कर लिया है, उसके बाद लिया है मैंने गुन्द, उसको मैं fry करूंगी वो भी में दो बड़ा पाऊल भर के use करने वाली हो, तो अड़त्यय पाक ये हमारी सारी सीजे रेडी है तो चलिए सबसे पहले हम थोड़ा सा गी को गरम कर लेते हैं क्योंकि हमको फ्राइ करना है गुंद को तो अड़ध्य पक बनाने से पहले हम गुंद को फ्राइ करेंगे तो दो बड़े चमस भर के मैंने गी डाल दिया है गी करम हो जाए उसके बाद डालना है गुंद गुंद को हम पेले फ्राइक करेंगे तो गुंद, कोकोनट और बादम आपको जितना पसंदे उतना आपको लेना है तो मैं दो बड़ा बाउल भर के फ्राइक किया हुआ गुंद में यूज़ करूँगे तो यहां पे मैंने दो बड़ा बाउल भर के गुंद को फ्राइ कर लिया है उसके बाद लिया है एक बाउल भर के मैंने ऊड़त का आटा और यहां पे मैंने लिया है आदी स्पुन जितना इलाइची का पावडर एक टेबल स्पुन वर के लिया है मैंने सूट पावडर लिया है आदी स्पुन जितना जाइफल का पावडर वो मसाला आपको जो पसंद ही वो आप डाल सकते हो अड़द्या पाक में तो जली अड़द्या पाक बनाने के लिए सब से पहले हम फिर से जो कड़ाई में गुंद को फ्राइ किया था ना उसमें ढालेंगे देर सा만 गी उसमें डलता है तो around एक बाउल जीतना मैंने गी डाला है गी डालके हम डालेंगे उसमें उड़त का आठा आठा को हम अच्छे से गी के साथ सोते करेंगे मतलब golden brown होने तक हमें उड़त का आठा को शेकेंगे आठा को मैंने धाबा नहीं दिया है मतलब उसमें जो दूद और गी डालके धाबा देते हैं तो धाबा देने की वेसे जरूद नहीं है डाइरेक्ली गी में डाल दो और अच्छे से शेक लो धाबा देने की जरूद नहीं पड़ती है तो हलका सा light golden brown आठा होने लगा है आप देख सकते हो तो यहां पर हमारा उड़त का आठा light golden brown हो गया है तो अभी हम डालेंगे उसमें खोया तो एक बाउल भरके मैंने उड़त का आठा लिया है और एक बाउल भरके मैंने लिया है खोया जब तक एक खोया इन आठा golden brown ना हो जाए तब तक हम अच्छे से mix करेंगे और अच्छे से shake करेंगे ताकि उड़त का जो हमने आठा डाला है उसका flavor ना रहे तो मुझे थोड़ा सा घी कम लग रहा है तो फिर से मैं एक चमस बर के घी डाल रहे हूँ और यह अड़त दिया पक जो बनाना है तो बरपूर उसमें गी डाला जाता है क्योंकि बादा हम dry coconut और गून डालते हैं तो यह गी है न वो ले ले लेते हैं तो ड्राइ हो जाता है तो बरपूर गी आपको डालना है तो यहाँ पर मैंने आटाइन खोया को अच्छे से शेक लिया है और गोल्डन ब्राउन भी हो गया है तो उपर से हम डाल रहे मसाला जो मैंने एक टेबल स्पून मैंने लिया था सूट पावडर वो हम डाल देते आदी स्पून जितना लिया था इलाईची का पावडर आदी स्पून जितना लिया था जाइफल का पावडर मसाला डाल के अच्छे से मिक्स करके यह कड़ाई हम गेस उपर से साइड पर ले ले लेते हैं तो गरम गरम बेटर है न तो हम उसमें डालेंगे गूड गूड हम के सामने में एक बावल गुड़ डाला है तो गुड़ मैंने परफेक्ट ही डाला है आप जितना सामान ले रहे ना उसके सामने आपको गुड़ लेना है तो गुड़ डालके अच्छे से हम बेटर को मिक्स करेंगे ताकि गुड़ हमारा मेल्ट हो जाए उसके बाद हम डालेंगे जो हमने बदाम को क्रश किया था था न उसके बाद डालेंगे हम ड्राई कोकोनाट जो हमने क्रे rhymes करके रखा था न मैने थोड़ा थोड़ा करके डालूगी dud unknown हमारे तो एक बाउल में ने डाल दिया है coconut powder डाल के अच्छे से हम mix करेंगे mix करने के बाद हम डालेंगे fry किया हुआ गुंद तो वह में पूरा का पूरा डाल दूँगी आप देख सकते हो एक दम बेटर पतला था ना ये अड़द्या पाक का हो गया ना ड्राई जैसा बट ड्राई नहीं होगा हम उसको एक ट्रे में फेलाएंगे ना और अच्छे से दबा देंगे ना मस्त पीसीज पड़ेंगे तो फिर से मैं डाल रहे हुँ ड्राई coconut तो डेट करने के बाद एक ट्रे पर मैंने थोड़ा सट फ्राई किया हुआ गुंद और ग्रेट किया हुआ coconut डाल के मैंने ट्रे रेडी कर लिया है उसमें हम ये अड़ अध्यापाक डाल देते हैं तो पूरी ट्रे हमारी भर गई है उसको हम अच्चे से दबा देते हैं और उपर से हम डालेंगे फिर से ग्रेट किया हुआ गुन डाल के उसको भी हम अच्चे से दबा देते हैं तो ये अडद्यापाक को ठंडा करके भी आप कट कर सकते हो और गरम गरम है तो भी कट कर सकते हो तो मैं ये अडद्यापाक को अभी कट कर लेती हूँ पेले हमको लग रहा था कि बहुत सारा गी डाला है बट ये सारी सीजे हमने डेर सारी डाली है ना ड्राइ वाली उसकी वज़े से ये ड्राइ हो जाता है बट ये अड़ध्या पाक में ज्यादा गुन डालेंगे ना और ड्राइ कोकोनट डालेंगे ना उससे ये अड़ध्या तो यहां पी हमने अड़द्या पाक को अच्छे से कट कर लिया है और गरम-गरम है न तो भी मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह का उसका पीसिस बना है तो यह पीसिस पर्फेक्ट बन गया है ठंडा होने के बाद भी यह पर्फेक्ट पीसिस में कट हो गए तो यह अड़द्या पाक है थंडी ओकी सीजन में और खास करके मैला की जो डिलेवरी हो रहे है उसके लिए भी यह special recipe है मैला भी खा सकती है जैंस भी खा सकते है सब लोग आरम से खा सकता है कोई प्रोब्लेम नहीं होता है तो friends अगर आपको ही मेरी recipe अच्छी लगे तो इस व कि हुआ है जुए है टास की खास की सीजन में जो रहे है लेकशा।न को जए औराम हो रही है जो जो जए जो रहे हां जो दो प्रोब्लो Спया भी खास क की बदेशत Das सब रहे ही है